आजकल जितना भी रुझान है ज़्यादातर वो ऐसी गाड़ियों के ऊपर है जिनके इनमें जिनमें से कोई एमिशन ही ना निकले। अब हाइब्रिड जैसे मैंने आपको बताया कि उसमें इलेक्ट्रिक भी है, उसके अलावा एक इंजन भी लगा हुआ है, दोनों जहाँ ज़रूरत जिसकी पड़े वो चला लें। ये डिपेंड नहीं है कि वो सिर्फ बैटरी पे चलती रहे, जब तक कि चलती रहेगी बैटरी पे चलती रहेगी, जहाँ ज़रूरत हुए इंजन तो चल ही रहा है, वो इंजन उसको चार्ज कर देगा बैटरी को। और इसमें रीजेनरेटिव ब्रेकिंग भी होती है, जैसे आपने ब्रेक लगाया वो सारी एनर्जी कहाँ जाती है, वो सीधा डायनामो से लेके बैटरी में सारी एनर्जी चली जाती है। तो वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन चूँकि इंजन है तो इसका मतलब तेल भी जल रहा है, इसका मतलब कार्बन डाइऑक्साइड फिर भी निकल रही है। इस वजह से काफ़ी ज़ोर इस पर है कि Zero Emission Vehicle होनी चाहिए जिसके अंदर कोई एमिशन ही ना हो, है ना। बैटरी ऑपरेटेड इलेक्ट्रिक कार्स जैसे इस तरह की चीज़ें जो हैं जिसमें सिर्फ बैटरी है और कुछ नहीं है, और कोई ऐसी चीज़ नहीं कि गाड़ी जब चल रही है उसमें से कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलनी हो। तो उन चीज़ों के ऊपर काफ़ी ज़ोर है। ये टेस्ला वगैरह इसी ज़िमने में आती हैं। तो उनकी एडवांटेज क्या है? एक तो बहुत बड़ी एडवांटेज ये है, जैसे मैंने बताया कि बहुत ही सीधी सीधी गाड़ी है, उसमें एक बैटरी है, एक मोटर है और कुछ नहीं है। मोटर वही इलेक्ट्रिक मोटर, तो इसका मतलब है कोई मैकेनिकल मेंटेनेंस नहीं, तेल नहीं डालना पड़ता कि ये ख़राब हो गया वो ख़राब हो गया, पानी नहीं डालना पड़ता है कि ठंडी करना है या कुछ ऐसे किस्म की, कोई कोई इस किस्म की बहुत ही, अगर आप उसको ट्रंक खोलें ना तो इंजन तो नज़र ही नहीं आता, लोग कहते हैं गाड़ी कैसे चल रही है बगैर इंजन के, तो वो बिल्कुल ऐसी, मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगा इसकी। तो उसकी वजह से इनकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ये मैंने यहाँ पे तो चालीस फ़ीसद लिखा है, लेकिन चालीस फ़ीसद बहुत ही कम ऐसे इतनी एफिशिएंट होती हैं, तीस फ़ीसद तक की तो चली जाती हैं। अब बीस फ़ीसद से लेके तीस फ़ीसद, दस कम अज़ कम दस फ़ीसद तो बढ़ गई ना एफिशिएंसी। लेकिन इसका मसला ये होता है कि बैटरी चाहिए होती है। बैटरी जैसे मैंने बताया कि दो सौ तीन सौ मील बहुत अच्छी एडवांस टेस्ला अगर ले लें तो वो तीन साढ़े तीन सौ मील उसकी, तीन सौ मील होगी उसकी रेंज। फिर उसके बाद बैठ के चाय ज़रूर पीनी पड़ेगी, ये नहीं कि गए पेट्रोल पंप में पेट्रोल डला दिया, उसके पच्चीस तीस मिनट उसके लगेंगे चार्ज करने के लिए। तो उसके लिए बड़ी से बड़ी बैटरी चाहिए, जितनी बड़ी बैटरी होगी उतनी ज़्यादा दूर तक के जा सकेंगे। लेकिन बैटरी तो फिर होती भी मैं, मैं वो हैवी है ना, तो जितनी हैवी करते जाएंगे तो इसका मतलब आधा तेल तो आप सिर्फ बैटरी ले जाने में खर्च कर रहे हैं उसके। तो ये एक ये एक उनकी डिसएडवांटेज होती है। तो एक ऑप्टिमम वेट है बैटरी का कि कोई भी गाड़ी गाड़ी के इसके उसके हिसाब से कितनी बड़ी गाड़ी है, कितनी छोटी गाड़ी है, उस एक एक है बैटरी के साइज़, उससे ज़्यादा ऊपर नहीं जा सकते आप। इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी रेंज फिक्स है, आप 200 चले जाएंगे, आप 250 चले जाएंगे। जैसे मैंने छोटी डिबिया की बात की थी ना, दोबारा उसको दिखाऊंगा, उसमें शायद 100 मील चलेंगे, 100 मील के बाद आप वापस घर आ जाएं। तो वो ऐसे ही है जैसे मोटरसाइकिल पे जैसे बैटरी लगी हुई है ना, उसके ऊपर उन्होंने पूरे एक वो रख दिया सिर्फ प्लास्टिक का डिब्बा, उस पर वो गाड़ी बन गई, उसके चला के आ जाए, कोई मुज़ायका नहीं है उसमें, बहुत अच्छी बात है, कम से कम वेदर से प्रोटेक्शन तो हो ही जाती है। तो ये एक उसकी रेंज वाली जो प्रॉब्लम है ना, वो एक बड़ी मसला है। दूसरा ये कि हमारी गा, जो गाड़ी, जैसे मैंने इंटरनल कंबशन या डीजल इंजन समझाया था ना, उसमें ये होता था ना कि फ्यूल आया, गैस मिली, फिर एक बम फटा, क्योंकि वो स्पार्क प्लग आया तो उसने एकदम इग्नाइट किया, तो इस वजह से आवाज़ उसमें बहुत आती है। डीजल इंजन में कितनी सारी आवाज़ आती है ना, आप यहाँ खड़े हो जाएं ज़रा बाहर मेन रोड पे, आप सुने ज़रा, अगर आप उसको जो वो टीडी पापा जो होता है ना, जो हॉर्न की नवा वो होती है, उसको माइनस भी कर देना तो कितनी नॉइज़ होती है, कितना शोर होता है गाड़ियों की वजह से। उसकी वो कार के टायर की वजह से भी होता है, लेकिन काफ़ी सारा शोर जो होता है उसके इंजन की वजह से। अगर इंजन निकाल दें, मसला ही ख़त्म। तो वो इसमें इतनी क्वाइट होती है ना, बिल्कुल मोटर चल रही है हल्के से, और मोटर की डिज़ाइन भी ऐसा हो गया कि उनमें कोई आवाज़ बिल्कुल नहीं आती। तो वो अब वो उसमें एक प्रॉब्लम है एक्चुअली कि जो अगर आप रोड क्रॉस कर रहे हैं ना, आपको तो आवाज़ ही नहीं आई गाड़ी की, तो आप गाड़ी ने आपको मार दिया आके। तो अब इनको आर्टिफिशियली उन्होंने एक उसकी एक सीडी वगैरह प्लेयर, कोई प्लेयर लगाया है, रेडियो प्लेयर, जिसमें सिर्फ आवाज़ आती है, गाड़ी की आवाज़ आती है, वो इंजन की आवाज़ नहीं है, सिर्फ वो एक रिकॉर्ड लगा हुआ है, वो चल रहा है कि कम से कम कुछ आवाज़ तो आए, लोगों को पता तो चले कि पीछे गाड़ी आ रही है, ताकि थोड़ी सेफ्टी की आसानी हो जाए। मेंटेनेंस कम है, वो मैंने बता दिया। रीजेनरेटिव ब्रेकिंग का भी मैंने बता दिया कि जो ब्रेक करेंगे उसकी एनर्जी सारी बैटरी में चली जाएगी। और रिडक्शन ऑफ एमिशन, सारी कहानी रिडक्शन ऑफ एमिशन की भी है। और फिर ये कि बिजली जो है ज़रूरी नहीं कि आप उसी से ख़रीदें वो जो तेल जला के बिजली बना रहे हैं। बिजली तो और भी तरीके से, जैसे हमने देखा था रिन्यूएबल रिसोर्सेज, सोलर सेल्स, अपने घर में सोलर सेल लगा लें, उसमें से जो है वो उससे चार्ज करते रहें, ख़त्म बात। कोई ज़रूरी नहीं कि आप बाहर से बिजली भी ख़रीदें। इस सूरत में शायद कुछ उसको स्टोरेज की ज़रूरत हो, कोई बैटरी वैटरी लगाना पड़े, लेकिन ये हो सकता है। बल्कि पूरी कम्युनिटी में अगर एक पूरा एक लगा हुआ है सोलर सेल प्लांट, तो सारे कम्युनिटी वाले आके 10 रुपये दें और बैटरी चार्ज करा लें। ये एक बांग्लादेश में एक खातून थी, उन्होंने काफ़ी बहुत ही पुराने गांव के अंदर, छोटे से गांव के अंदर उन्होंने बिजनेस बिजनेस ईजाद किया था, सिर्फ 100 रुपये लेके। उस वक्त की बात कर रहा हूँ, ये जब वो बांग्लादेश के इकोनॉमिस्ट को जब नोबेल प्राइज़ मिला था, उनका काम यही था कि कम्युनिटी बेस्ड लोन्स। तो उन्होंने उन खातून को कुछ सौ, कुछ सौ रुपये दिए, उन्होंने एक सोलर सेल का पैनल लिया और आठ दस पेट्रोमैक्स जैसे होती है ना लालटेनें जो कि बिजली बैटरी से चलती हैं, वो रिचार्जेबल बैटरी है उसके अंदर, वो रात को सुबह वो लेके आ जाते हैं और एक रुपया देते हैं, एक रुपया उससे वो लगा देती है सोलर सेल के अंदर, पैनल के अंदर, वो सारा दिन चार्ज होती रहती हैं। शाम को जब वापस जाते हैं घर पे तो वो अपने अपनी जो कंदीलें हैं बैटरी वाली वो लेके चली आती हैं, रात भर चलती रहती है, सुबह दोबारा से शुरू। अब उसका भी ए, उस, मतलब एक हफ्ते में उसके दो सौ तीन सौ रुपये जितने इन्वेस्ट किए थे वो आगे उसने वापस कर दिए। अब उसका बिजनेस जो है बड़ा सा चल रहा है सिर्फ एक पैनल की वजह से। उसको दस पैनल लगा दें तो यही चीज़ें गाड़ी गाड़ी में भी हो सकती हैं, कम्युनिटी बेस्ड इस किस्म की चीज़ें, कोई नई इनोवेशन। तो कहने का मकसद ये है कि ज़रूरी नहीं है कि फॉसिल फ्यूल पेट्रोल वगैरह जला के बिजली बनाएं या कोयला जला के बिजली बनाएं, किसी और तरीके से विंड से चला लें, हवा से चला लें, सोलर सेल से चला लें, वो सारी चीज़ें उसके अंदर मौजूद हो सकती हैं। ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको बता दी। रिचार्जिंग का मसला ये एक है मसला अभी तक के कि तीन सौ और साढ़े तीन सौ तक के चल गई मील, उसके बाद रिचार्जिंग की ज़रूरत पड़ती है। उसका एक उन्होंने एक नया तरीका निकाला है कि ऐसा भी हो सकता है कि वो बैटरी ऐसी हो कि जैसे आ, जैसे आप टॉर्च टॉर्च होती है ना, उसके अंदर बैटरी, तो आप बैटरी खारिज हुई, ख़त्म हुई, आप गए, जैसे पेट्रोल पंप है वैसे बहुत सारी दुकानें ऐसी हैं, वहाँ पे जाके खड़े हुए, उसने बैटरी पुरानी निकाली और दूसरी जो चार्ज हुई थी बैटरी डाली, दो मिनट के अंदर आप जैसे पेट्रोल पंप में जाते हैं ना उसी तरह उनका हिसाब हो। वो पूरी सर्विस पर कॉन्ट्रैक्ट बनाना पड़ता है कि हम एक साल तक के आपसे, उनकी बहुत सारी शाखें हैं, उनसे एक साल तक के उन किसी भी शाख में चले जाएँ वो बैटरी निकाल के दूसरी बैटरी डाल देते हैं तीन चार पाँच मिनट में बिल्कुल। तो चाय पीने की भी ज़रूरत नहीं है, अगर वो मेहरबान हो प्रोपराइटर मालिक मालिक के दुकान तो शायद आपको चाय भी पिला दे, लेकिन चाय पीने की ज़रूरत नहीं होती, दो मिनट में आप आके बिल्कुल आराम से चल जा सकते हैं। लेकिन बैटरी जो है वो बैटरी है। अब टॉर्च की बैटरी आप कितने एक दो महीने चलेंगे फिर बैटरी ख़त्म। जो रिचार्जेबल बैटरी होती हैं उनके भी एक लिमिट होती है कि कितनी मरतबा रिचार्ज करेंगे, वो एक एक क्राइटेरिया होता है हर, हर बैटरी का कि कितनी ज़्यादा उसको रिचार्ज कर सकते हैं। तो एक दफ़ा आके वो बैटरी की बिल्कुल जान बिल्कुल वो फिर रिचार्ज नहीं हो पाती। पुरानी बैटरियाँ ऐसी ऐसी थी कि जो पाँच साल में ख़त्म हो जाती थी। अब पाँच वो बैटरी की कीमत है तीस हज़ार, गाड़ी की कीमत है अस्सी हज़ार, बैटरी की कीमत है पच्चीस हज़ार। तो फिर पच्चीस हज़ार और ऊपर से इन्वेस्ट करें पाँच साल के बाद। लेकिन अब ये है कि अब हमारे पास जो हाइब्रिड है उसकी बैटरी जो चल रही है वो तकरीबन तकरीबन नौ साल तो हो गए हैं उसको, और बिल्कुल अच्छी तरीके से माशाल्लाह से चल रही है अभी तक। तो दस पंद्रह साल तक की बैटरी बड़ी आसानी से चल जाती है। उसका आप ब्रेकअप करने पर ईयर कॉस्ट कितनी है तो वो बहुत मामूली सी कॉस्ट रह जाती है। तो उसका भी हल उन्होंने ढूंढ लिया है। अब ये Chevy battery operated electric car है। इसका नीचे वाला देखें इंजन कैसा है, ये वो पुराना वाला इंजन है नीचे वाला, है ना, और ऊपर वाला इंजन जो है वो उनका नया वाला इंजन है। वो जो चीज़ें उसको नज़र आ रही हैं वो सिर्फ कन्वर्टर है, एसी डीसी को कन्वर्ट करना, इस किस्म की चीज़ें करना, वो बिल्कुल तार, नीचे सारे पाइप लगते थे, अब सिर्फ तार लगते हैं।
तारों से काम चलता है पाइपों के बजाय इलेक्ट्रिक कार के अंदर। तो ये मैंने जो बताया ना कि ये रेंज देखें कॉस्ट की कितनी बड़ी रेंज है कि ये एक कॉस्ट अली बाबा से, आप अली बाबा जैसे अमेज़ॉन की तरह चीज़ है ना, चाइना की काफ़ी मशहूर है, वहाँ से आप $2000 की वो डिबिया ख़रीद लें, $2000 की। यहाँ का पाकिस्तान का तो मुझे नहीं पता, यकीनन वहाँ यहाँ भी आ सकती है। वो ये कहते हैं कि आपके घर में डिलीवर करेंगे $2000 में ये गाड़ी, $2000। राइट हैंड साइड पे देखें आप, BMW जो है उसकी अपोजिट के 140 150 हज़ार तक की गाड़ी है, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त गाड़ी है, बिल्कुल एडवांस गाड़ी है और इसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं। 400 मील, 300, 400 मील तो नहीं, 300 350 मील की रेंज तो ज़रूर होगी। नए जो टेस्ला जो आई है ना नई गाड़ियाँ, उनकी भी 300 मील तो बड़ी आसानी से हो जाती है। और अब जैसे मैंने बताया कि मुख्तलिफ ममालिक में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर है कि वहाँ जहाँ भी ख़त्म हुए आप जाके, या तो आप पूरी बैटरी एकदम से बदलें, वो अभी नहीं है इतना, लेकिन आप जाके वो फास्ट चार्जिंग होती है 20 मिनट में, एक चाय पिएँ, एक सिगरेट पिएँ, सिगरेट की मैं वो नहीं कर रहा मशहूरी, चाय ज़रूर पिएँ और या काफ़ी पी लें, तो उसके बाद जाके आप दोबारा से अपना काम शुरू कर सकते हैं।